हेलो सुपो फ्रेंड्स के पास हैं, सब छुपा के रखते हैं, देता कोई नहीं हैं, पर टोनी स्टार्क ने अपने सूट्स कई लोगों के हाथों में दिये हैं। और आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि उन लोगों ने इसका कैसा उपयोग किया है। साथ में rank भी करेंगे कि किस character ने इन armors का सबसे ज़ादा यूज किया है। अब 8-9 characters हैं जिनकी body पर MCU में कभी न कभी आयन मैं आर्मर देखने को मिला है। उन सभी को include किया है और कई नाम तो ऐसे भी देखने को मिलेंगे जो बहुत कम लोगों को याद होंगे। अब इसके लाब अगर आपने इस चैनल को भी subscribe नहीं किया है तो जरूर कर लीजे ऐसे ही और भी interesting videos के लिए। तो चलिए अब देखते हैं आज का ranking video अब लिस्ट के शुरुआत करते हैं टोनी स्टार्क से जिसने खुद ही सारे armors बनाये हैं और खुद ही जाधा तर use भी की हैं इसलिए सबसे जाधा powerful वाले इनके ही इससे में आये हैं। अफगानिस्तान में अपनी जान बचाने के लिए टोनी स्टार्क ने mark 1 आर्मर बनाया जिसके बाद पूरी लाइफ भर अपने technology को और financial resources को यूज करके नए और improved 85 आर्मर्स बनाये। अपनी intelligence और इन आर्मर्स की हिल्प से टोनी स्टार्क सुपर सोलजर्स और गॉट्स जैसों की बीच में अपना सुपर हीरो इस्टेट्रस मेंटेन कर पाया। शुरुआत में टोनी स्टार्क ने काफी कोशिशें की आर्मर्स टेक्नालोजी को पब्लिक और गॉपर्मेंट से बचा कर रखने की। क्योंकि आर्मर्स बनने से पहले उसके वेपन्स गलत हाथों तक पहुँच गया थे। लेकिन आर्मेंट 2 में टोनी के बेस्ट फ्रेंट रोडी ने उसका मार्ट 2 आर्मर ले लिया और वार मशीन बन गया। जिसमें लगातार कई सारे अपग्रेड्स होते रहे, सिविल वार, अवेंजर्स इंफिनिटी वार और अवेंजर्स इंड गेम तक वार मशीन के आर्मर को लगबग 6 बार फुली अपग्रेड किया गया। इन आर्मर में बिल्ट इन वाकिंग गेट भी है जो रोडी को आराम से चलने में हल्प करता है क्योंकि सिविल वार में विजन के अटेक के बाद रोडी की बाड़ी सेमी परलाइजड हो गई थी। इसके लावा रिपुलसर्स, यूनी बीम, बॉम डिस्पिंसर्स, मशीन गंस और मिसाइल लॉंचर्स जैसे वेपन्स भी वार मशीन के सूट्स में देखने को मिले हैं। MCU में पीटर पारकर को टोनी स्टार्क जैसे मेंटर मिला, जस वज़े से पीटर को स्टार्क इंडरस्ट्रीज के काफी सारे बेनिफिट्स मिले। Captain America Civil War में टोनी ने पीटर को रिक्रूट किया, Spider-Man Homecoming में एक अच्छा सूट भी दिया, Avengers Infinity War में तो सबसे ज़्यादा पाउरफुल आयन स्पाइडर सूट पीटर पारकर को मिला, जो उसने Avengers Endgame में भी यूज़ किया था, आयन स्पाइडर सूट में Neural Reactive Interface था जो Spider-Man के Mental Input प Iron Man 3 में पहली बार Paper Ports को Iron Man Armors में कुछ सेकंड के लिए देखा गया, पर Avengers Endgame में टोनी ने अपनी वाइफ के लिए अलग से एक सूट बना डाला, Rescue Armor, और Endgame की Final Battle देखकर लगा ही नहीं कि Paper पहली बार वो Armor यूज़ कर रही थी, Rescue Armor में भी Repulsors और Univim जैसे Features थे, साथ में Autonomous Energy Displacer Sentries हैं, जिससे Repulsor Energies का एक काफी बड़ा Array Blast किया जा सकता है, उपर सी Armor female के लिए है, तो Color का भी ध्यान रखा गया है, Avengers Infinity War में भले ही Hulk ना दिखा हो, पर Hulk Buster ज़रूर दिखा, जिसके अंदर Bruce Banner था, Avengers Age of Ultron में Tony Stark और Bruce Banner ने मिलकर Hulk Buster Armor बनाया, जिससे कि अगर कभी Hulk out of control हो जाए, तो उस पर इस suit के help से control पाया जा सके, Infinity War में Bruce Banner Hulk Buster को यूज करता हुआ दिखा, थोड़ी स्ट्रेगल ज़रूर की, बट वकांडा में Black Order और Outrider से ठीक ठक fight की, क्योंकि इस Armor में Repulsors हैं, Hydraulic Rams हैं, Sleeping Gas है, और Autonomous Prehensile Propulsion Technology के help से, Veronica की भेजे replacement parts, Automatically suit में Assemble हो जाते खैर, Bruce Banner ने Infinity War में Hulk Buster को काफी अलग तरह से यूज किया था, अब बारी है Iron Man 3 से Eric 7 की, वही जो Eldridge Killian का खास वाला बंदा था, तो Eric 7 ने भी मूवी में Iron Patriot Armor यूज किया था, जब रोडी से Killian ने Armor छीन लिया, तो Eric 7 President Ellis को Kidnapp करने के लिए Air Force 1 में गया, वहां उसने काफी ल Eric 7 के सूट यूज करने के तुरंद बात, President Ellis को Iron Patriot Armor में डाल कर, Killian के पास पारसल कर दिया गया, इस बहाने President सहाब ने भी थोड़ी देर के लिए सूट की सवारी कर ली, और इस लिस्ट में अपनी जगह बना ली Iron Man 3 में ही एक और करेक्टर कुछ मुवमेंट्स के लिए Iron Man Armor के अंदर दिखा, Eldritch Killian, मूवी के क्लामेक्स में Tony और Killian की बिच कमाल की फाइट होती है, तभी Mark 42 आता है और एक रेलिंग से टकरा कर डिसिंट्रिग्रेट हो जाता है, जिसके बाद Killian को लगा वो Tony को धर लेग लेकिन तभी Tony Mark 42 के पार्ट्स Killian की बाडी पर भेज़ देता है, और एक ब्रीफ मुमेंट के लिए Eldritch Killian भी Iron Man Armor में रहा है अब इनके लाव Avengers Infinity War में Doctor Strange का भी एक सीन होने वाला था, जहां वो Iron Man सूट में दिखने वाले थे जब Ebonima अपने Q Shipper Dog सबको उठा के ले जाता है, तो आइडिया ये था कि Iron Man अपना आर्क डियक्टर उनकी बाडी की तरह फेकेगा और Doctor Strange की बाडी पर Iron Man Armor आ जाएगा साथ में Tony Stark Cloak of Levitation में दिखने वाला था, लेकिन Final Cut में इस सीन अपनी जिख़ बना नहीं पाया अब इस लिस्ट में ये वो करेक्टर्स हैं जो मेरे खाल से MCU में Iron Man आर्वनस में देखे गए हैं अगर मुझे से कोई छूट गया हो तो कमेंट्स में आप लोग एट कर देना आज इस वीडियो में इतना ही अब लाइक और शेयर करें इस वीडियो को सब्स्राइब करें इस निले बरिफिले चैनल को साथ में बगल वाला घंटा दवा दे जिससे मेरे लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंद मिल जाए और Amazing Super Hero Post और Funny Tweets के लिए मुझे Facebook, Instagram और Twitter पर फॉलो कर सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप सेफ रहिए, खुश रहिए और Blue Ice Bear के वीडियोस देखते रहिए